इस question में हमें यह interval given है यहाँ पर हम पहले bracket देख लेते हैं goal वाले bracket का मतलब होता है not included जो square वाले bracket होते हैं इसका मतलब होता है included यहाँ पर minus 23 के साथ एक square bracket है इसका मतलब minus 23 include हो रहा है 5 तो साथ round bracket है इसका मतलब 5 include नहीं हो रहा है तो इस interval का मतलब है minus 23 से लेके 5 की बीच में सारे numbers और minus 23 भी अगर मैं इससे set builder form में लिखूँ तो मैं कुछ ऐसा लिखूँगा यहां notice करो x greater than equal आ रहा है minus 23 क्योंकि यह minus 23 include हो रहा है और less than 5 आ रहा है यहां less से आ रहा है क्योंकि 5 include नहीं हो रहा है इससे मैं set builder में लिखूँ तो कुछ ऐसा लिखूँगा x colon x belongs to r क्योंकि x is real number है और minus 23 से लेके 5 तक की बीच में लाय करता है